दोस्तों, बाहुबली और केजीएफ जैसी फिल्मों को पैन इंडिया लेवल पर जिस तरह का रिस्पांस देखने को मिला और साउथ की फिल्मों को लेकर आज ऑडियंस के बीच जिस तरह का क्रेज़ है, उसी के चलते आज हर प्रोड्यूसर को अपनी फिल्मों को पैन इंडिया लेवल पर रिलीज़ करने की हिम्मत मिली है। ऐसे में बहुत सी फिल्में निकलकर सामने आई हैं जिन्हें काफ़ी बड़े बजट के साथ जोरों शोरों पर बनाया जा रहा है, जो रिलीज़ होते ही डेफिनेटली बॉक्स ऑफिस को एक ज़बरदस्त टक्कर देंगी। यहाँ ऐसी बहुत सारी फिल्में हैं जिनके बारे में ऑडियंस को पूरी जानकारी है, वहीं कुछ ऐसी भी फिल्में हैं जिनकी मेकिंग को लेकर ऑडियंस पूरी तरह से अवेयर नहीं है। इसीलिए आज हम आपको अपकमिंग पैन इंडिया फिल्मों की जानकारी देंगे जिन्हें शायद आप नहीं जानते होंगे। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो के साथ बने रहें। उससे पहले समझते हैं कि एक पैन इंडिया फिल्म क्या होती है, एक बाइलिंगुअल फिल्म क्या होती है और एक डब फिल्म क्या होती है। क्योंकि अब ट्रेंड सा हो गया है कि मेकर्स अपनी फिल्मों को डब करा के हिंदी में भी रिलीज़ करने लगे हैं, जिसकी वजह से सबको लगता है कि ये एक पैन इंडिया फिल्म है। बट एक्चुअल में पैन इंडिया फिल्म उसे कहते हैं जिसे मेकिंग के साथ ही डिसाइड कर लिया जाता है कि फिल्म को साउथ की चारों भाषाओं के साथ साथ हिंदी में भी रिलीज़ किया जाएगा। फिल्म के पूरे इंडिया में रिलीज़ होने की वजह से फिल्म में अलग अलग इंडस्ट्रीज़ के नॉन फेसेस को कास्ट किया जाता है ताकि हर इंडस्ट्रीज़ में फिल्म का इम्पैक्ट पड़े। वहीं एक बाइलिंगुअल फिल्म वो होती है जिसे तमिल या तेलुगु या किसी भी दो भाषाओं में रिलीज़ किया जाता है। इवन अगर फिल्म को साउथ की चारों भाषाओं में रिलीज़ किया जाता है तब भी उस फिल्म को पैन इंडिया फिल्म नहीं कह सकते। पैन इंडिया फिल्म कहलाने के लिए फिल्म को पूरे इंडिया में एक साथ रिलीज़ करना पड़ता है। ऐसे में कुछ फिल्में ऐसी भी निकलकर सामने आई हैं जो स्पेसिफिक अपनी इंडस्ट्री से बिलोंग करती हैं, लेकिन फिल्म को हिंदी में डब करके डायरेक्ट थिएटर्स में रिलीज करने का ट्रेंड शुरू हो गया है और फैंस उन्हें ही पैन इंडिया फिल्म समझते हैं। खैर, हम उन्हीं फिल्मों की बात करेंगे जिनके बारे में लोग बहुत कम जानते हैं। हम उन फिल्मों पर बहुत थोड़ा सा टाइम स्पेंड करेंगे जिनके बारे में आपको अच्छे से जानकारी है। दोस्तों, सबसे much awaited pan India film है KGF chapter 2। KGF की सफलता के बाद इस फिल्म के सीक्वल को और भी बड़े बजट के साथ तैयार किया जा रहा है, जहां फिल्म की कास्ट में आपको अलग अलग इंडस्ट्रीज की असेंबल कास्ट देखने को मिलेगी। जहां बॉलीवुड से इस फिल्म में संजय दत्त और रवीना टंडन को कास्ट किया गया है। इसके अलावा इस फिल्म में तमिल और तेलुगु इंडस्ट्री से भी कई नॉन एक्टर्स को कास्ट किया गया है। इसके बाद RRR फिल्म का बज़ भी जोरों पर है। चूंकि यह बाहुबली के बाद एस एस राजामौली की दूसरी फिल्म होगी, इसलिए फिल्म से लोगों की बहुत उम्मीदें हैं। ये कयास लगाए जा रहे हैं कि ये फिल्म बाहुबली के रिकॉर्ड को भी तोड़ देगी। अगली फिल्म है Pushpa. ये अल्लू अर्जुन की पहली पैन इंडिया फिल्म होगी। फिल्म के टीजर और ट्रेलर को अलग अलग इंडस्ट्री से बम्पर रिस्पांस मिल रहा है। फिल्म को दो पार्ट में रिलीज किया जाना है और डेफिनेटली ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त कमाई करेगी। वहीं पैन इंडिया सुपरस्टार प्रभास की मूवी Radhe Shyaam के लिए भी फैंस काफी एक्साइटेड हैं और इस फिल्म से भी साफ तौर पर उम्मीद की जा सकती है कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त कमाई करेगी। अब हम चर्चा करेंगे उन पैन इंडिया प्रोजेक्ट्स पर जिनके बारे में लोगों को बहुत कम जानकारी है। दोस्तों, तेलुगु इंडस्ट्री से बाहुबली और बाहुबली 2, तमिल इंडस्ट्री से रोबोट आई और 2.0, वहीं कन्नड़ा इंडस्ट्री से केजीएफ जैसी फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस को पूरी तरह से हिला के रख दिया। लेकिन मलयालम इंडस्ट्री से अभी तक कोई ऐसी फिल्म निकलकर सामने नहीं आई जिसे एक पैन इंडिया फिल्म कह सके। नो डाउट मलयालम इंडस्ट्री हमेशा से ही कंटेंट से रिच रही है और यहाँ की फिल्मों की बराबरी शायद ही कोई एक्सपेरिमेंट कर सके। ये इंडस्ट्री भी अब पैन लेवल पर धमाका करने को तैयार है। फिल्म का नाम है Marakkar lion of Arabian sea. ये एक मलयालम भाषा की एपिक वार ड्रामा फिल्म होगी। इस फिल्म को समुद्री इलाके पर बेस्ड करके बनाया गया है। पर्सनली फिल्म के पोस्टर को देखकर मुझे तो पायरेट्स ऑफ द कैरेबियन वाली वाइब्स आ रही है। फिल्म को प्रियदर्शन डायरेक्ट कर रहे हैं और फिल्म के लीड हीरो हैं मोहनलाल। दोस्तों मोहनलाल और प्रियदर्शन ने अब तक एक से बढ़कर एक बेहतरीन फिल्में दी हैं और इस फिल्म से भी काफ़ी हाई एक्सपेक्टेशन है। फिल्म को 100 करोड़ के हाई बजट के साथ बनाया जा रहा है, जो कि मलयालम इंडस्ट्री की सबसे महंगी फिल्म होगी। वहीं फिल्म की कास्ट पर नजर डालें तो हर इंडस्ट्री से किसी न किसी एक्टर को कास्ट किया गया है। फिल्म में मलयालम के सुपरस्टार मोहनलाल सर नजर आएंगे। इसके अलावा इस फिल्म में कीर्ति सुरेश और लक्ष्मी वॉरियर भी होंगे। वहीं कन्नड़ा इंडस्ट्री से इस फिल्म में किच्चा सुदीप और अर्जुन सरजा को लिया गया है। बॉलीवुड एक्टर की बात करें तो इस फिल्म में सुनील शेट्टी भी नजर आएंगे। इस फिल्म में तमिल इंडस्ट्री से प्रभु गणेशन को कास्ट किया गया है। दोस्तों ये फिल्म 20 मार्च 2020 को रिलीज होनी थी, मगर कोविड के चलते इस फिल्म की रिलीज कई बार चेंज हो चुकी है। हालांकि फिल्म पूरी तरह से बनकर तैयार है और फिल्म को अलग-अलग फिल्म फेस्टिवल में ढेरों अवार्ड्स मिल चुके हैं। इवन इस फिल्म को 3 नेशनल अवार्ड से भी नवाजा गया है। फिलहाल अभी तो इस फिल्म की कोई ऑफिशियल रिलीज डेट निकलकर सामने नहीं आई है, लेकिन देखते हैं अब ये फिल्म कब रिलीज होगी। दोस्तों केजीएफ की सफलता के बाद से कन्नड़ा इंडस्ट्री के मेकर्स भी अपनी फिल्मों को पैन इंडिया लेवल पर रिलीज करने का मन बना चुके हैं। ऐसे में कन्नड़ा इंडस्ट्री से एक और धांसू फिल्म निकलकर सामने आई है। फिल्म का नाम है kabza, जो कि अपकमिंग पैन इंडिया फिल्म होगी। फिल्म में रियल स्टार उपेंद्र सर नजर आएंगे। इसके अलावा इस फिल्म में प्रकाश राज, काजल अग्रवाल, नयनतारा और किच्चा सुदीप जैसे एक्टर्स भी देखने को मिलेंगे। बॉलीवुड से इस फिल्म में जैकी श्रॉफ को कास्ट किया गया है। मे बी वे इस फिल्म के विलन हो सकते हैं। दोस्तों उपेंद्र सर की पहचान पैन इंडिया लेवल पर थोड़ी कम है, इसलिए हो सकता है कि आप इस फिल्म के लिए एक्साइटेड ना हो। आप पहले ये वीडियो देखिए जिसमें हमने बताया है कि आखिर उपेंद्र सर कौन हैं। इसके बाद आप इस फिल्म के लिए भी एक्साइटेड हो जाएंगे। दोस्तों इसी कड़ी में हमारी अगली फिल्म का नाम है ponniyin selvan. ये तमिल इंडस्ट्री की एक big budget pan India film होगी। फिल्म का टोटल बजट 500 करोड़ निकलकर सामने आया है। इस फिल्म को टोटल दो पार्ट्स में रिलीज किया जाना है। फिल्म का पहला पार्ट 2022 में रिलीज होगा। ये एपिक हिस्टोरिकल ड्रामा फिल्म होगी। फिल्म में डायरेक्शन का डिपार्टमेंट संभाला है दिग्गज डायरेक्टर मणिरत्नम सर ने। फिल्म की स्टार कास्ट वाकई में काफी तगड़ी है। पहले तो आपको इस फिल्म में चियान विक्रम आदित्य करिकलन के रोल में नजर आएंगे। इसके अलावा इस फिल्म में कार्थी और जयम रवि भी लीड रोल में हैं। इसके अलावा इस फिल्म में मलयालम इंडस्ट्री से जयराम और रहमान सर को कास्ट किया गया है। फिल्म में ऐश्वर्या राय बच्चन और त्रिशा कृष्णन जैसी एक्ट्रेस हैं। इसके अलावा इस फिल्म में आपको विक्रम प्रभु, आर शरद कुमार, प्रकाश राज और प्रभु गणेशन जैसे दिग्गज एक्टर्स देखने को मिलेंगे। दोस्तों मणिरत्नम की हर फिल्म की तरह इस फिल्म में ए आर रहमान का म्यूजिक है।
बेसिकली ये फिल्म लक्ष्मी कृष्णा मूर्ति की साल 1955 में रिलीज हुई सेम इसी नाम की नॉवेल पर बेस्ड है। फिल्म में चियान विक्रम, कार्थी और जयम रवि को हिस्टोरिकल कैरेक्टर्स में देखने का मजा ही कुछ और होगा। इसके बाद आती है किच्चा सुदीप की vikrant rona. दोस्तों किच्चा सुदीप की पहचान पैन इंडिया लेवल पर काफ़ी अच्छी है। इस बार उन्हीं को लेकर एक फिल्म बनाई जा रही है। ये एक three D fantasy adventure film होगी। फिल्म को कन्नड़ा के साथ साथ तमिल, तेलुगु, मलयालम और हिंदी समेत चौदह भाषाओं में रिलीज किया जाना है। फिल्म के टाइटल को बुर्ज खलीफा पर रिवील किया गया। मेकर्स फिल्म को लेकर काफी एक्साइटेड हैं और फैंस के बीच भी इस फिल्म का जबरदस्त क्रेज देखा जा सकता है। फिल्म का बीजीएम ऑलरेडी ब्लॉकबस्टर हो चुका है। डेफिनेटली ये फिल्म भी पैन इंडिया लेवल पर काफी तगड़ी कमाई करेगी। इसके बाद जिस फिल्म का नाम आता है वो भी एक मलयालम फिल्म है। फिल्म का नाम है barroz garden of da Gama's treasure, जो कि सेम इसी नाम के नॉवल पर बेस्ड है। इस फिल्म को भी दो पार्ट में रिलीज करने की प्लानिंग रखी गई है। मे बी ये फिल्म वास्को डिगामा के खोजे हुए खजाने के इर्द गिर्द घूमेगी। फिल्म के हीरो मोहन लाल हैं और ये फिल्म इसलिए भी खास है क्योंकि इस फिल्म के जरिए मोहन लाल सर अपना डायरेक्टोरियल डेब्यू करने वाले हैं। रिपोर्ट्स की माने तो ये फिल्म मोहन लाल सर की ड्रीम प्रोजेक्ट है और वे इस फिल्म को काफी पर्सनली बना रहे हैं। फिल्म में बड़े बड़े टेक्नीशियंस और सिनेमेटोग्राफर को हायर किया गया है ताकि फिल्म किसी भी डिपार्टमेंट में कमजोर न मालूम पड़े। इसके बाद है तमिल के सुपरस्टार रजनीकांत सर की अन्नाथे। फिल्म में रजनी सर हैं इसलिए जाहिर सी बात है ये एक पैन इंडिया फिल्म होगी। फिल्म में इनके अलावा जगपति बाबू, जैकी श्रॉफ, प्रकाश राज, नयनतारा और कीर्ति सुरेश जैसी एक्ट्रेस के नाम शामिल हैं। इस बार फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं शिवा, जो वैसे तो थला अजीत के साथ फिल्में बनाने के लिए मशहूर हैं। इन्होंने अजीत के साथ वीरम, वेदलम, विवेगम और विश्वासम जैसी बेहतरीन फिल्में बनाई हैं। वे इस बार रजनीकांत सर के लिए फिल्म बना रहे हैं। डेफिनेटली ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अच्छी कमाई करेगी। वहीं तेलुगु इंडस्ट्री की बात करें तो Pushpa और RRR जैसी फिल्मों का बस तो बना हुआ है, लेकिन इस बीच एक और फिल्म है जिसकी चर्चा जोरों पर है। फिल्म को प्रोड्यूस कर रहे हैं टॉलीवुड के प्रिंस महेश बाबू। फिल्म का नाम है major. ये फिल्म major संदीप उन्नीकृष्णन जी की लाइफ पर बेस्ड होगी। फिल्म में लीड रोल में नजर आएंगे अदिवी शेष सर। अदिवी शेष तेलुगु इंडस्ट्री के हाईली टैलेंटेड एक्टर हैं और वे जिस भी फिल्म के साथ काम करते हैं वो फिल्म यूनिक होती है। इन पर भी हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, आप चाहें तो देख सकते हैं। लिंक आपको ऊपर आई बटन पर दी गई है। ये अदिवी शेष की पहली पैन इंडिया फिल्म होगी जिसे तेलुगु के साथ साथ तमिल, मलयालम, कन्नड़ा और हिंदी में भी रिलीज किया जा रहा है। आप इस फिल्म के लिए कितना एक्साइटेड हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। नेक्स्ट फिल्म है मिन्नल मुरली, जिसका हिंदी टाइटल है mister murali. ये एक मलयालम भाषा की बनी सुपर हीरो फिल्म है जिसे पैन इंडिया लेवल पर रिलीज किया जाना है। फिल्म के हीरो है टोविनो थॉमस। फिलहाल तो इस फिल्म का बस काफी ठंडा है, मगर फिल्म के टीजर क्वाइट इंटरेस्टिंग है। Let's see Tovino Thomas की इस फिल्म को ऑडियंस किस तरह का रिस्पांस देती है।
इसके बाद फिल्म आती है acharya. फिल्म में मेगा स्टार चिरंजीवी और मेगा पावर स्टार रामचरण एक साथ नजर आने वाले हैं। इसी वजह से ये फिल्म और भी खास हो जाती है। इसमें चिरंजीवी और रामचरण के अलावा काजल अग्रवाल और पूजा हेगड़े भी नजर आएंगी। फिल्म को 140 करोड़ के हाई बजट के साथ तैयार किया जा रहा है। फिल्म में बॉलीवुड एक्टर सोनू सूद और बंगाली एक्टर जीसू सेन गुप्ता को भी कास्ट किया गया है। Let's see ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कैसा परफॉर्म करती है। इसके बाद आती है रक्षित शेट्टी की 777 charlie. ये एक कन्नड़ा भाषा की ओरिजिनल फिल्म है जिसे हिंदी, तमिल, तेलुगु और मलयालम में रिलीज किया जाना है। फिल्म के टीजर को पैन इंडिया लेवल पर जबरदस्त रिस्पांस मिला है। जब पिछली बार रक्षित शेट्टी की मूवी अवने श्रीमन नारायण को पैन इंडिया लेवल पर रिलीज किया जाना था, तब फिल्म के साथ खेल हो गया और बॉलीवुड ने इस फिल्म को स्क्रीन ही नहीं दी। लेकिन इस बार मेकर्स पूरी तैयारी से उतरे हैं। देखते हैं ऑडियंस फिल्म के साथ कैसा ट्रीट करती है। इन्हीं पैन इंडिया फिल्मों के बीच तमिल की फिल्म valimai भी चर्चा में है। रिपोर्ट सजेस्ट करते हैं कि ये फिल्म हिंदी में भी रिलीज होने वाली है। जब फिल्म के प्रोड्यूसर के साथ बोनी कपूर का नाम जुड़ा है तो यहाँ चांसेस और भी बढ़ जाते हैं कि ये फिल्म हिंदी में रिलीज होगी। ये फिल्म थला अजीत कुमार की पहली पैन इंडिया फिल्म होगी। फिल्म को एच विनोद डायरेक्ट कर रहे हैं, जिन्होंने इससे पहले थीरन और नरकोंडा परवई जैसी फिल्में बनाई हैं। फिल्म में अजीत कुमार के साथ साथ हुमा कुरैशी और आर एक्स हंड्रेड फिल्म के हीरो कार्तिकेय गमाकंडा विलन के तौर पर नजर आएंगे। तो दोस्तों ये रहा आज का हमारा एक स्पेशल वीडियो। अभी बहुत सारी फिल्में बाकी हैं जिनको हम इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में कवर करेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपके पास कोई अच्छा सा टॉपिक हो तो हमें सजेस्ट जरूर करें। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।